Hello friends, welcome to my channel. मैं आप सभी का Chanda knitting channel में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए टू कलर में एक ब्यूटीफुल सा पैटर्न लाई हूँ। ये पैटर्न बनाना बहुत ईजी है, सिर्फ हमारा सिक्स रो का ये पैटर्न है। ये डिज़ाइन अब मैं आपको बना के दिखाती हूँ। आप इसको लेडीज, Gents, बच्चों के sweater किसी project में डाल सकते हैं। इसमें पहले मैं यहाँ पे बॉर्डर बना लूँगी, एक उल्टा एक सीधा। आप किसी project में डालें तो पहले इसी तरह एक सीधा और एक उल्टा, इसी तरह हम इसको बना लेंगे। बॉर्डर की तरह आप बॉर्डर कोई और भी बना सकते हैं अगर किसी और project में डाल रहे हैं तो। Gents sweater, बच्चों के sweater के लिए ये बॉर्डर अच्छा है, आप इस बॉर्डर को भी डाल सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर बॉर्डर है। ये डिज़ाइन बनाना एकदम इजी है फ्रेंड्स। टू कलर में है ये, किसी भी लेडी, Gents, बच्चों के sweater, शॉल में, किसी भी project में डालिए, सब में बन के बहुत ही अच्छा लगता है। बिगनर भी आराम से बना सकते हैं। ये इसी तरह मैं पहले एक उल्टे एक सीधा इसी तरह ये बॉर्डर बना लूँगी। आप भी इसी तरह बना लीजिए, चार या पाँच अंगुली बॉर्डर। मैं छोटा सा सैंपल बना के दिखा रही हूँ। अगर फ्रेंड वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये बैक साइड है, बैक साइड भी हमको सेम ही करना है। जो जो वहाँ से उल्टा बुना था उसको सीधा बुनेंगे, जो सीधा बुना था उसको उल्टा। तो इसी तरह मैं बैक सिलाई भी पूरी कंप्लीट कर लेती हूँ, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा करके। जैसे दोनों साइड से हमारा ये बॉर्डर एक ही जैसा दिखता है, तो मैं इसी तरह इसको भी पूरा कर लूँगी। फिर मैं आपको सीधी सिलाई में दिखाती हूँ। ये हमारा टोटल सिक्स रो का ये डिज़ाइन है। अब ये मैंने बना लिया है। अब यहाँ से हम पैटर्न शुरू करेंगे। फर्स्ट रो है, पहला फंदा उतार के ये डिज़ाइन हमारे बैक साइड से पड़ता है, तो सीधी साइड से सारे फंदे मैं सीधे सीधे बना लूँगी। इसमें कुछ नहीं करना है, हमने सीधे साइड से सारे फंदे सीधे सीधे जाएंगे। तो इसी तरह मैं देखिए मैं सीधे सीधे सारे फंदे बना लेती हूँ। लास्ट तक सब हमने सीधे ही बनाना है। बैक साइड से हमारा पैटर्न बनेगा, तो मैं इसको इसी तरह सीधे सीधे बना लेती हूँ। ये मैंने सारे सीधे सीधे बना लिया है। ये आप इसको चार या पाँच अंगुली बॉर्डर बना के फिर बना सकते हैं। अब भी मैं बैक सिलाई में हूँ। यहाँ से हमने पहला फंदा उतार के अब ये धागा अपनी तरफ ही रहेगा, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा लपेटेंगे जिस तरह हम जाली डालते हैं उल्टे फंदे के साथ, और ये फंदा उल्टा बना लेंगे। फिर धागा लपेटेंगे, फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर धागा लपेटेंगे, फंदा उल्टा बना देंगे। इसी तरह हमने पूरे में सेम करते हुए सारे जितने भी फंदे हैं उल्टे सभी में धागा लपेटते हुए उल्टा उल्टा बना लेना है। तो इसी तरह मैं इसको उल्टा उल्टा सभी फंदों में धागा लपेटते हुए बना लूँगी। सिंपल है, एक फंदा फंदा इस तरह लपेटना है और फंदा को उल्टा बनाना है। धागा अपनी तरफ ही रहेगा और ये सारे फंदे हमने जितने भी फंदे हैं आपके इसी तरह बनाने हैं। टू टू के मल्टीपल में फंदे चाहिए। मैंने इसमें टोटल ट्वेंटी फाइव फंदे ले रखे हैं तो मैं सभी फंदों में इसी तरह बना लूँगी। सभी में धागा लपेटते हुए उल्टा बना लेना है। यहाँ से मैं सारे सारे फंदे इसी तरह बना लूँगी। लास्ट तक जितने भी फंदे हैं आप भी इसी तरह बनाइए। सिंपल सा पैटर्न है फ्रेंड, बिगनर भी आराम से इसको बना सकते हैं। सिर्फ सिक्स रो का ही पैटर्न है। सीधी सिलाई तो हमने सिंपल ही बनानी होती है, सीधी सीधी। अब देखिए ये थर्ड रो है सीधी सिलाई से। अब यहाँ पे हमने पहला फंदा उल्टा बना लेना है, जो सीधा दिख रहा है ये एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। अब देखिए ये तीन दिख रहे हैं, दो जाली दिख रहे हैं, जो जाली से बढ़ा रखे हैं, एक फंदा बीच में सीधा दिख रहा है। तो हमने धागा पीछे करके ये तीन फंदों का एक करना है। जो हमने जाली से बढ़ा रखे हैं वो फंदे हम हमने घटाने हैं, क्योंकि फंदे हमारे उतने ही रहेंगे। ये हमारा पैटर्न है। तो तीन फंदों का एक कर दिया। फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा सीधा बनाएंगे, ये सीधा दिख रहा है तो धागा पीछे करूँगी, फिर से तीन फंदों का एक करेंगे, फिर ये तीन का एक कर देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर ये तीन फंदों का, दो जाली वाले हैं हमारे, एक फंदा बीच का सीधा होगा। तो इसी तरह हमने ये तीन का एक कर लेना है, तीन फंदों का एक कर, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक करना है। इसी तरह आपके जितने भी फंदे हैं सारे फंदों को आपने इसी तरह बनाना है। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर तीन फंदों का एक बनाएंगे, सीधे सीधे तीन फंदों का एक, फिर से हमने तीन फंदों का एक करना है। इसी तरह सारे फंदे में आपके भी जितने फंदे हैं आपको इसी तरह बनाना है। तीन फंदों का एक करना है, जाली वाले एक फंदा उल्टा बनाना है, तीन फंदों का ये फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर ये तीन फंदों का एक कर देंगे, ये तीन फंदों का एक करना है, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर तीन फंदों का एक। सेम करते हुए आपने सारे फंदे इसी तरह बनाने हैं। सेम रिपीट करते हुए तीन फंदों का एक और एक फंदा उल्टा, फिर ये फंदा उल्टा बनाऊंगी, तीन फंदों का एक करेंगे, तीन फंदों का एक कर दिया। ये फंदा गिर गया, इसको मैं उठा लूँगी। फिर इसको उल्टा बनाने के धागा अपनी तरफ करके उल्टा, अब ये तीन फंदों का फिर से एक कर देंगे।
तीन फंदों का एक करते हुए सारे फंदे हमने इसी तरह बना लेने हैं लास्ट तक। अब ये एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, अष्टा फंदा। अब इस तरह हमारी ये थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है बैक साइड से। अब हमने यहाँ से एक पहला फंदा उतार के ये फंदा जो उल्टा बना था ये उसको सीधा बना लेंगे। धागा पीछे ही रहेगा हमारा, जो हमने तीन का एक किया था इस फंदे को स्लिप कर देंगे। ये फंदा स्लिप कर दिया, धागा हमारा पीछे ही रहेगा, सॉरी ये धागा पीछे रह के एक फंदा सीधा बनाएँगे, ये फंदा स्लिप करेंगे, ये फंदा बना लेंगे। एक फंदा स्लिप करना है हमने, जो इसमें तीन का एक किया था उसको स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा पीछे करते हुए सीधा बनाएँगे। तो इसी तरह एक फंदा स्लिप करना है, एक फंदा बनाना है, धागा पीछे साइड ही रहेगा और एक सीधा एक स्लिप, एक सीधा एक स्लिप, फोर्थ रो इसी तरह बनेगी। इसको स्लिप करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे, इसको स्लिप करेंगे और इसको सीधा बनाएँगे। एक स्लिप करना है, एक सीधा बनाना है, एक इसी तरह सारे फंदे बना लेने हैं। इसको स्लिप करेंगे, इसको सीधा बना लेंगे, इसको स्लिप करेंगे, इसको सीधा बना लेंगे। इसी तरह लास्ट तक मैंने सारे फंदे। ये हमारी फिफ्थ रो है फ्रेंड सीधी साइड से। अब यहाँ से हमने एक फंदा उल्टा बना लेना है, जो वहाँ से सीधा बनाया था उसको उल्टा बनाएँगे। जो ये धागा पीछे करेंगे, जो फंदा हमने स्लिप किया था बैक से वो फ्रंट से भी स्लिप ही होगा, उसको बनाना नहीं है। जो बैक से नहीं बनाया था उसको फ्रंट से भी नहीं बनाएँगे। तो इसको स्लिप दोनों साइड से सेम ही करना है। जो बनाया था उसको यहाँ से उल्टा बनाएँगे, जो वहाँ से सीधा बनाया था इस फ्रंट से उल्टा बनाएँगे और जो उतारा था उसको उतारेंगे। तो इसी तरह हमारी फिफ्थ रो बनेगी। एक फंदा उतारेंगे, एक फंदा बनाएँगे। तो इसी तरह हमारी फिफ्थ रो, इसको उतार देंगे और ये उल्टा फंदा बना लेंगे। एक फंदा उतारेंगे, एक फंदा बना लेंगे। ये फंदा उतारेंगे और इसको बना लेंगे। एक फंदा स्लिप, एक फंदा बनाना है। इसी तरह हमारी पूरी फिफ्थ सिलाई इसी तरह बिगिनर भी आराम से बना सकते हैं। एकदम इजी पैटर्न है फ्रेंड, एक बार समझ में आ जाएगा तो इसको हम उतार लेंगे और इसको बना लेंगे। इसको उतारेंगे और इसको बना लेंगे। ये फंदा उतारेंगे और लास्ट के दो फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। इस तरह हमारी फिफ्थ सिलाई कंप्लीट होगी। अब सिक्स रो है बैक साइड। अब इस सिलाई में फ्रेंड हमने कुछ नहीं करना है, सारे फंदे धागा अपनी तरफ करते हुए उल्टे उल्टे बनाने हैं। पूरा पैटर्न ये लास्ट रो है डिजाइन की, तो सारे फंदे उल्टे उल्टे इसी तरह मैं बना लेती हूँ।
कहीं कुछ नहीं करना है, सारे फंदे उल्टे उल्टे। ये फंदे सारे उल्टे उल्टे इसी तरह मैं बना लेती हूँ। आप भी इसी तरह बना लीजिए। मैंने ये देखिए इस तरह हमारा ये पैटर्न बन गया, कितना सुंदर लग रहा है। ये लाइट में थोड़ी चमक रहा है इसलिए। अब हम यहाँ से दूसरा कलर जोड़ेंगे। आप जिस भी कलर में बना रहे हैं, मैं इसमें ये येलो कलर लगा रही हूँ। आप यहाँ से दोबारा से रिपीट पैटर्न होगा। तो फिर से हमने सेम करना है। पहली सिलाई हमारी जैसे हमने पहले बनाई थी, सीधी सीधी ये धागा लपेटिंग लेंगे जो जोड़ रखा है साथ में, तो सारे फंदे सीधे सीधे जाएंगे। यहाँ से पूरे फंदे हमने सीधे सीधे बनाने हैं जितने भी फंदे हैं। तो मैं इसको पूरी सिलाई सीधी सीधी बना लेती हूँ। आप भी इसी तरह बनाइए, सारे सी फंदे सीधे सीधे बनाने हैं, कुछ नहीं करना है कहीं हमने। तो इसी तरह मैं सीधी सीधी लास्ट तक सारे फंदे सीधे सीधे बना लूँगी। एकदम इजी है। ये दोबारा हमारा पैटर्न पड़ रहा है, रिपीट हो रहा है। इस तरह हमारी फर्स्ट सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब बैक सिलाई है, फिर यहाँ से भी हमने सेम रिपीट करना है, धागा लपेटते हुए सारे फंदे उल्टे बना लेने हैं। एक धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा। तो इसी तरह हमने सारी सिलाई इसी तरह बना लेनी है। फंदा धागा लपेटते हुए पूरे फंदे इसी तरह मैं बना लूँगी। कुछ नहीं करना है, सेम ही करना है। इसी तरह सेम रिपीट करते हुए मैं पूरी सिलाई बना लेती हूँ। फिर दिखाती हूँ सीधी सिलाई में सेम ही करना है फ्रेंड, कुछ नहीं करना है। इसको हम सारे धागा लपेटते हुए इसी तरह बना लेंगे, बना के फिर दिखाती हूँ। यहाँ से फिर मैं लास्ट तक पहुँच गई हूँ। ये सारे फंदे मैं सीधे सीधे बना दिए। अब यहाँ से थर्ड रो में आगे फिर से सेम करना है। ये फंदा एक उल्टा बनाएंगे। ये हमने यहाँ पे ये पैटर्न बीच में लाने के लिए फ्रेंड जो हमने बनाया इस ठीक उस, उसके बीच में लाएंगे हम। ये बीच में यहाँ पे आएगा। तो ये तीनों का एक करूँगी मैं। आप इन फंदों को साइड के सीधे भी कर सकते हो। मैंने ये दो उल्टे बना दिए, इसको भी यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होगा। ये पहला फंदा उल्टा बना लेंगे। अब ये तीन फंदों का एक करेंगे, दो जाली वाले एक बीच वाला। तो इस तरह हमारा ये एक डिजाइन बन जाएगा। फिर से सेम करना है, तीन फंदों का एक करना है, तीन फंदों का एक करेंगे।
ये तीन फंदों में एक साथ सिलाई डालेंगे इस तरह, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदों का तीन फंदों का एक कर दिया। एक फंदा उल्टा बनाएँगे, फिर धागा सेम करेंगे, तीन फंदों का एक कर दिया, एक उल्टा, फिर से तीन फंदों का एक कर देंगे। थोड़ी टाइट होंगे फ्रेंड ये, इस तरह तीन का एक कर देंगे। इसी तरह फिर से हमने सेम करते हुए सारे फंदे इस तरह बना लेने हैं। ये इस तरह का है, ये तीन फंदों का फिर से हमने एक करना है, ये तीन फंदों का एक करना है। आप इसको इस तरह भी या पीछे से भी किसी भी तरीके से तीन का एक कर सकते हैं। एक उल्टा बनाया, फिर ये तीन फंदों का एक कर दिया इस तरह। I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरह मैं इनको बना रही हूँ। सिंपल सा डिज़ाइन है फ्रेंड। अब इसी तरह मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। इस तरह फ्रेंड लास्ट तक बना दिए। लास्ट के ये तीन फंदे उल्टे या आप सीधे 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 या उल्टे उल्टे भी बना सकते हैं। मैं इसको उल्टे उल्टे इस तरह बना दूँगी। इस तरह हमारी ये थर्ड रो कंप्लीट होगी। अब फोर्थ रो है बैक साइड। अब जो हमने ये उल्टे बनाए इनको तो सीधा बनाएंगे बैक से, ये चार फंदे। अब ये देखिए ये उल्टा फंदा बना है, इसको हम सीधा बनाएंगे बैक से। अब ये वाला फंदा स्लिप करेंगे, ये वाला फंदा जिसमें तीन का एक किया था उसको स्लिप करेंगे, ये वाला फंदा सीधा बनाएंगे, इसको स्लिप करेंगे, धागा पीछे ही रहेगा और ये इस तरह बनाएंगे। ये फंदा उतारेंगे, धागा मेरा पीछे ही है और इसको इस तरह बनाएंगे। ये स्लिप करेंगे, जिसमें हमने तीन का एक किया था उसको स्लिप करना है और जो एक फंदा उल्टा बनाया था उसको सीधा बनाना है। तो इसी तरह बैक सिलाई पूरी आएगी हमारी। इसको स्लिप, ये इसको बनाएंगे फ्रेंड। इस तरह हमारा ये पैटर्न बन के आया, कितना सुंदर लग रहा है देखिए। इसी तरह हमारा ये बन के आता है। अब ये है इसकी fifth row, fourth row complete हो गई है। फिफ्थ रो है, इनको उल्टे ही बनाएंगे, धागा पीछे, ये फंदा स्लिप करेंगे, इसको उल्टा बनाएंगे, ये फंदा स्लिप करेंगे, इसको उल्टा बनाएंगे, ये फंदा स्लिप करेंगे, तो इसको उल्टा बनाएंगे और इसको पीछे करेंगे धागा, ये फंदा स्लिप, ये फंदा उल्टा, धागा पीछे, इसको स्लिप, इसको उल्टा। इसी तरह मैं इसको पूरा बना लूँगी लास्ट तक। एक फंदा स्लिप करेंगे, जो हमने वहाँ से स्लिप किया था फिर उसको सीधे से भी स्लिप ही करेंगे, उसको बनाएंगे नहीं। जो वहाँ से बनाया था उसी को हम बना रहे हैं उल्टा, जो वहाँ से सीधा बनाया था उसको यहाँ से उल्टा बना रहे हैं। बाकी जो स्लिप किया था उस फंदे को हम स्लिप कर रहे हैं। लास्ट के फंदे सारे उल्टे उल्टे आ जाएंगे। इस तरह हमारी ये पांचवी सिलाई कंप्लीट होगी। सिक्स रो है बैक साइड। ये सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाने हैं फ्रेंड्स। इनको मैं सारे उल्टे उल्टे इसी तरह बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, यही सिक्स रो आपको बार बार रिपीट करना है और आपका पैटर्न इस तरह बन के आएगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। इसी तरह आप जब बनाओगे, अब यहाँ से हमारे फिर वाइट की, यहाँ से वाइट कलर से हम सीधा सीधा बनाएंगे। बैक से जाली डालते हुए एक एक फंदा उल्टा बुनते, जाली डालते हुए सारे फंदों में जाली डालते हुए सीधे सिलाई में आएंगे। फिर सेम करना है, तीन का एक करना है, एक फंदा उल्टा बनाना है, एक फंदा उल्टा, तीन का एक, एक फंदा उल्टा, एक फंदा। फिर बैक सिलाई में जाएंगे, फिर जो फंदा हमने उल्टा बनाया उसको सीधा करेंगे, जिसमें तीन का एक करेंगे उसको स्लिप करेंगे। तो इसी तरह सिक्स रो आपको रिपीट करते जाना है बार बार और आपका इतना सुंदर पैटर्न बन के आएगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, ये इसी तरह बन के आएगा। बच्चों के sweater ke liye, gents sweater ke liye, ladies cardigan में, किसी में भी डालिए, सब में बन के बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार ज़रूर बना के देखिए। I hope friend आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये बैक से कुछ इस तरह दिखता है और फ्रंट से इस तरह। अगर वीडियो पसंद आई तो अपने फैमिली सर्कल में भी जरूर शेयर करना। Thanks for watching.